तो दोस्तों कैसे आप सभी? आज मैं अपने एक सब्सक्राइबर भाई का एक क्वेश्चन लेकर के हाजिर हूँ। उन्होंने तो renault के ऊपर वो स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछा था, लेकिन मैं उसको आपको जनरल सेंस में लेकर के चलूँगा। उन्होंने कहा था कि renault जो है वो अपने लोगों को चेंज क्यों नहीं करती है। तो मैं इस क्वेश्चन का जितना मुझे पता है, जितने मैंने रिसर्च किया उस हिसाब से आंसर देने की कोशिश करूँगा और आपको कुछ वैल्यूएबल जो एग्जाम्पल है वो भी प्रोवाइड करवाने की कोशिश करूँगा ताकि आपको ये बात बेटर तरीके से समझ में आए। तो सबसे पहले आप बात कर लेते हैं, जो आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं ये वाला जो है वो renault का logo है। वो इस logo से खुश नहीं है, लेकिन इस logo को चेंज करना चाहते हैं। तो सबसे पहले देखिए, जो logo होता है, logo कंपनी की विचारधारा को और कंपनी क्या करना चाहती है, क्या कर रही है, उन सभी चीज़ों के बारे में बताता है। ठीक है, logo ऐसा नहीं होता कि किसी ने उठा के कुछ भी बना दिया। जैसे आप mahindra की बात करेंगे तो mahindra ने अभी अपना logo चेंज किया है अपनी एसयूवी गाड़ियों के लिए या सभी के लिए। ठीक है, ट्रक वगैरह में पुराने वाला logo वो चलाते होंगे, मुझे ध्यान नहीं है, लेकिन अभी उनकी जो एसयूवी गाड़ियाँ वगैरह नई गाड़ियाँ आ रही हैं उनके अंदर चेंज्ड logo मिल रहा है। तो mahindra ने जो logo चेंज किया है वो एक ऐसा कोई छोटा मोटा प्रोजेक्ट नहीं होता logo चेंज करने का, क्योंकि mahindra अब अपनी जो नई टेक है, जो उनका राइजिंग, फिलहाल जो वो राइज कर रहे हैं, फिलहाल जो उनका स्लोगन है लिव यंग लिव ड्राइव कुछ ऐसा सा है, तो वो उस चीज़ को शो करना चाहते थे अपने लोगों में। तो logo हमेशा कंपनी की विचारधारा को दिखाता है, कंपनी की विचारधारा के बारे में बताता है। ठीक है, कंपनी के आने वाले टाइम के जो प्रोजेक्ट होंगे उन सभी के बारे में बताता है। तो logo ऐसा है कि बहुत सारी चीज़ों के बारे में इंफॉर्मेशन देता है। तो गाइज दोस्तों सीधी सी बात यह है कि मान लीजिए mahindra ने वो logo चेंज किया, तो mahindra ने जो logo चेंज किया है वो ऐसा नहीं है कि आप ये सोच रहे हैं छोटी मोटी कॉस्ट में चेंज हो गया है। वर्ल्ड वाइड उनको अपने उस नए लोगों को लोगों को समझाना पड़ेगा, लोगों को वो logo बताना चाहिए कि ये हाँ हमने इस चीज़ के लिए चेंज किया है। और जैसे कंपनियां बड़ी होती जाती हैं वहाँ पर लोगों को डिज़ाइन करने का कॉस्ट अलग है, लोगों के जो कमांड होती हैं, लोगों जो चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है, वो सारी चीज़ें बहुत सारी और फैक्टर वहाँ पर मायने रखते हैं। तो ऐसा नहीं होता कि आपने मुंह उठाया और चेंज कर दिया। जस्ट अज्यूम कि अभी हमारा चैनल ग्रो कर रहा है, अभी we have just only two thousand subscriber, तो अभी अभी अगर हम logo चेंज कर देते हैं तो हम पे कोई ज़्यादा इंपैक्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा, सिर्फ क्योंकि हमारे पास दो हज़ार की ऑडियंस है, तो उस चीज़ के लिए हम उस चीज़ को थोड़ा बहुत एडजस्ट कर भी सकते हैं। लेकिन जब यही ऑडियंस दो लाख या दो मिलियन होगी, तब आप बताइए कि इस चैनल का अगर मैं logo चेंज करना चाहूँगा तो कितने सारे लोगों की भावनाएं इसके साथ जुड़ी हुई है, सभी को पसंद आना चाहिए। ठीक है, हमारे चैनल की जो विचारधारा है या हम जिस कंटेंट के ऊपर काम कर रहे हैं वो चीज़ चैनल शो करना चाहिए। ठीक है, तो ऐसा कुछ काम यहाँ पर मुझे करना पड़ेगा, यानी कि एक बहुत बड़ी लंबी चौड़ी लिस्ट मेरे सामने बन के खड़ी हो जाएगी। ऐसा नहीं होगा कि सिर्फ मैंने आज मुंह उठाया और कल logo चेंज कर दिया। अगर मैं ऐसा करूँगा तो कल लोग ही मुझे बोलने लग जाएंगे कि आप ये कर क्या रहे हैं।
तो ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। और बहुत सारे फैक्टर होते हैं, ठीक है। मैं mahindra की बात कर रहा था, जितना मुझे ध्यान है mahindra ने जो logo चेंज किया उसमें लगभग सौ सौ करोड़ के आसपास का खर्चा हुआ है, तब जा करके वो logo चेंज हुआ है। कम ज़्यादा है तो आप बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में, मैं तो एक रफ आइडिया बता रहा हूँ। लेकिन उसमें से सबसे बड़ा जो है वो डिज़ाइनर ले जाते हैं, उसके बाद में आर एन डी जो टीम है, ठीक है, रिसर्च होता है, उसके बाद में एक logo निकल के फाइनल आता है जो कंपनी की विचारधारा को और कंपनी फ़िलहाल जो काम कर रही है उसको शो करता है। जैसे पहले आपने देखा होगा मारुति suzuki का जो logo आता था और आज जो सिर्फ एस के नाम से logo आता है मारुति suzuki का, उसमें से मारुति का हट चुका है। तो एस उनको भी इस logo को चेंज करने में बहुत मैं पापड़ बेलने पड़े थे। फिर कॉपीराइट का इश्यूज भी हो जाते हैं, ठीक है, logo आपका कॉपी नहीं कर सकते किसी का, क्योंकि आप इतनी बड़ी इंटरनेशनल लेवल पे कंपनीज़ हैं, ठीक है, जिनका हज़ारों करोड़ का पर साल का टर्नओवर है, वो ऐसे नहीं कर सकते। तो बहुत सारी चीज़ें ध्यान रखनी होती है। साथ में अगर आप भी अपना कोई ब्रांड बिल्ड कर रहे हैं तो कृपया करके उसका अपना एक यूनिक सा logo रखिए और साथ में नाम रखिए, ताकि आने वाले टाइम में आपको ऐसी समस्या से ना गुजरना पड़े, वरना आपको भी पता चल जाएगा कि ये एक बहुत बड़ा सरदर्द का और बहुत मोटा खर्चे वाला काम है। मिलते एक और बेहतरीन वीडियो के साथ, ऐसी कुछ इन्फॉर्मेशन लेकर के आऊँगा। तब तक के लिए हैव ए नाइस डे।